जैसे ही वर्ष 1947 में भारत और पाकिस्तान का भर्टवारा हुआ उसी समय से इन दोनों देशों के बीच दुश्मनी का दौर शुरू हो गया कभी भारत और पाकिस्तान एक मुल्क हुआ करते थे वो ऐसा समय था जब सभी भाई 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 बन कर रहते थे और देश को आजाद कराने के लिए अपनी जान तक को दाव पर लगाने के लिए तयार थे लेकिन जैसे ही देश आजाद हुआ उसके बाद ये दोनों ही देश भाई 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 हुआ करते थे वो विभाजन के बाद जानी दुश्मन बन गए आज भारत पाकिस्तान के बीच दुश्मनी इतनी बढ़ चुकी है कि इन दोनों के दुश्मनी के किस से पूरी दुनिया में है पाकिस्तान भारत को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है और किसी भी कीमत पर भारत को नुकसान पहुचाना चाहता है इतना ही नहीं भारत के लोगों को नुकसान पहुचाने के लिए पाकिस्तान हमेशा से आतंकवाद का सहारा लेता रहा है ये दोनों ही देश एक दुसरे की इजत्त की धजियां उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ते हम सब ही इस बात को जानते हैं कि भारत हमेशा से इस बात को कहता रहा है कि भारत में जितने भी आतंकवादी हमले होते हैं उनके पीछे पाकिस्तान का हाथ होता है लेकिन इस बारे में पाकिस्तान की बात करें तो वे भी अपने यहां होने वाले हमलों के पीछे की वजह भारत को मानता रहा है लेकिन अगर सच्चाई के बारे में बात की जाए तो भारत के पास कई ऐसे सबूत हैं जिससे ये बात सही सावित होती है कि भारत में जितने हमले हुए हैं उनमें से ज्यादा हमले पाकिस्तान ने कराए हैं आपको बता दें कि पाकिस्तान शब्द का अर्थोर्दू और पार्सी भाषा में शुद्ध भूमी या पाक भूमी होता है। इतना ही नहीं पाकिस्तान के राष्टगान की दुन को दुनिया के तीन शेश दुनों में पहला स्थान ट्राप्त है। पाकिस्तान चाहें किसी चीज में प्रतम स्थान पर ना आया हो लेकिन इंटरनेट पर पॉर्ण सर्च करने के मामले में पाकिस्तान पहली स्थान पर आता है आपको इस बात को जानकार बेहत हैरानी होगी कि पाकिस्तान के लोग इंटरनेट पर ज्यादा तरसू अरबिली और साप कीपोर्ण देखना पसंद करते हैं माना जाता है कि पाकिस्तान के लोगों की ये पसंद बेहत अजीब है सन 1965 में हुए भारत और पाकिस्तान के बीच हुई जंग में दोनों ही देश अपने आप आपको विजी मानते हैं लेकिन आपको बता दें कि भारत के बास पाकिस्तान का ज्यादा हिस्सा था लेकिन सोवियत संगह और अमेरिका के हस्तक्षेप के बाद भारत को पाकिस्तान की सीमा वापस करनी पड़ी पाकिस्तान के पब्लिक सिनेमा हॉल में सन 1995 से 2008 तक बॉलिवुड फिल्में दिखाने पर प्रतिबंध था 1947 में आजादी के दौरान पाकिस्तान में हिंदू जन संख्या 15 प्रतिशत थी जो अब घटकर मातर एक प्रतिशत रह गई है आपको जानकार हैरानी होगी सबसे पहले वायरस पाकिस्तान के दो भाईयों ने बनाया था इतना ही नहीं पाकिस्तान के कई और ऐसे रहसे हैं जिनके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं पाकिस्तान के ऐसे ही कुछ और रहस्यों के बारे में आप इस वीडियो में जान सकते हैं